hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे laddoo और वो भी moongphali के laddoo बिना चाशनी के।
इसके लिए मैंने एक कटोरी moongphali को मिक्सी में पीस लिया है और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, एक कटोरी बूरा ली है, इलायची पाउडर लिया है और ये देसी घी लिया है। अब हम एक बाउल में अपने moongphali के मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसमें हम अपनी बूरा ऐड कर देते हैं। ये फ्रेंड्स आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है, आप इसको कम मीठा रखना चाहते हैं तो कम मीठा रखें। और इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है। इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसमें दो चम्मच देसी घी ऐड करेंगे और इसको स्पून की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास बूरा नहीं है तो आप एक कटोरी चीनी को मिक्सी में पीसकर मिला सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको अपने हाथ की हेल्प से अच्छे से मिक्स करूँगी, जिससे कि जो मिक्सचर हमने ये इसमें डाला है वो सब एक जैसा हो जाए। फ्रेंड्स, हमारा मिक्सचर देखिए कितने अच्छे से हो चुका है। अब हम इसके एक मुट्ठी से laddoo बनाकर देख लेंगे कि laddoo बन रहे हैं या नहीं। ये देखिए laddoo तो बन रहे हैं, पर मुझे इसमें घी थोड़ा कम लग रहा है, तो मैं इसमें दो चम्मच घी और ऐड करूँगी, क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ और बच्चों को थोड़े घी ज़्यादा ही पसंद होता है। वैसे laddoo उसके भी बन सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा मिक्सचर एकदम रेडी हो चुका है। अब हम इसके अपने हाथों की हेल्प से मुट्ठी बनाकर गोल गोल करके इसके laddoo की शेप दे देंगे। देखिए आप इसको एक हाथ से भी कर सकते हैं और मैं जैसे ये दोनों हाथ से कर रही हूँ, कितने आसानी से हमारे laddoo बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए बिल्कुल गोल गोल। इस तरह हमने अपने सारे laddoo बना लिए हैं और जो ड्राई फ्रूट्स थे उससे हम अपने लड्डुओं की डेकोरेशन कर देते हैं, जिससे कि laddoo देखने में भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगे। हमारे laddoo बनकर तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.